लाइक, शेर, सब्सक्राइब और प्लिक अन बेल आइकॉन तो नेवर मिस अन अपडेट फ्रम एपिक रुखमा बाई का जन्म 22 नवंबर 1864 को मुंबई में हुआ जब रुखमा बाई दो साल की थी तब उनके पिता की मृत्ती हो गई उनकी मा जयन्ती बाई ने डॉक्टर साखाराम अर्जुन से दूसरी शादी करने से पहले अपना घर रुखमा बाई के नाम कर दिया रुखमा बाई को बच्पन से ही पढ़ाई का बहुत शौक था वो अपने स्टेफ फादर की तरह डॉक्टर बनना चाती थी उन दिनों महिलाएं मेल डॉक्टर से ट्रीट्मन लेने में हिचके चाती थी और लड़कियां डॉक्टर बनती ही नहीं थी इसी कारण रुखमा बाई डॉक्टर बनना चाती थी लेकिन उनकी पढ़ाई में एक बड़ा हडल उनके पती न डाल दिया एक कोट केस फाइल करके क्या था ये कोट केस जो इंडिन जुडिशरी का लैंड मार्क केस बना रुखमा बाई जब सिर्फ 11 साल की थी तब उनकी शादी उनके स्टेफ फादर के कजन दादा जी भिकाजी से करती गई 19 साल के भिकाजी एक irresponsible और लोन्स से घीरी जिन्दगी बिता रहे थे उन्हें education में कोई interest नहीं था लेकिन रुखमा बाई पढ़ना चाती थी और अपने पिता डॉक्टर साखाराम के support से वे अपने schooling अपने ही घर पर complete कर रही थी शादी के 6 माहिने में ही भिकाजी ने अपनी पतनी रुखमा बाई को अपने साथ रहने के लिए force करना शुरू कर दिया लेकिन भिकाजी की खराब आदतों और careless life style को देखते हुए डॉक्टर साखाराम ने अपनी कम उम्र की बेटी रुखमा बाई को भिकाजी के पास नहीं जाने दिया भिकाजी की बहुत कोशिशों के बाद भी जब रुखमा बाई ने उसे अपना पती मानने से refuse कर दिया तब भिकाजी ने रुखमा बाई के खिलाफ बॉंबे हाई कोट में Restitution of Conjugal Rights के तहत केस फाइल कर दिया जिसमें एक husband अपनी wife को शादी निभाने के लिए force कर सकता है सन 1885 में Justice Robert Hill पिनहे के समय में जब ये केस आया तब रुखमा बाई ने अपने support में कहा मेरी शादी माइनर एज में मेरी permission लिए बिना कर दी गई थी अब जब मैं अडल्ट हो चुकी हूँ अपनी मर्जी से जीना चाते हूँ और भीका जी के साथ कोई marital relationship नहीं रखना चाते हूँ सभी दलीलों को सुनने के बाद Justice पिनहे ने कहा helpless infancy में की गई इस शादी को carry on करने के लिए वे रुखमा बाई को compel नहीं कर सकते और उनके परिवार का अपमान कर कहा कि समाज में लड़की के लिए उसका पती ही सब कुछ है भीका जी ने हार नहीं मानी और उन्होंने फिर से March 4, 1887 को कोट में केस फाइल किया इस बार दूसरे जस्टिस फैरन ने दोनों साइट के लॉयस की बात सुनी और बहुत सारे एक्सपर्ट से उपीनियन लेकर अपना वर्डिक दिया कि रुखमा बाई या तो अपने पती के साथ रहे या फिर छे महिने की जेल की सजा काटे रुखमा बाई ने जेल की सजा बोल्डली एकसेप्ट कर लिया इस न्यूज ने भारत ही नहीं इंगलिंड में भी धमाका मचा दिया इस सजा के खिलाफ उनके सपोर्टर्ज ने इंगलिंड की कुईन विक्टोरिया को कई पेटिशन्स लिखे फाइनली कुईन ने कोट के ओडर को डिजॉल्फ कर रुखमा बाई को जेल जाने से बचा लिया और दूसरी तरफ बीका जी ने दो हजार रुपे का कॉम्पेंसेशन लेकर केस क्लोज कर दिया आखेर 1889 में अपनी डिटर्मिनेशन से वे लंडन स्कूल ओव मेडिसिन फो विमन में एंबीबियस की पढ़ाई करने निकली और 1895 में पढ़ाई पूरी कर भारत लोटी लेकिन एक हीरोज वेलकम के बजाए उन्हें अपमान सहने पड़े इसके बावजूद उन्होंने 90 साल की उम्र तक लोगों की मेडिकल सेवा की रुखमा बाई का यही लैंडमा केस कुछ साल बाद जाकर 1891 में एज ओफ कंसेंट आक्ट का फाउंडेशन बना इस अक्ट के अनुसार 12 से कम उम्र की लड़कियों की शादी को इल्लीगल बना दिया गया आज के समय में इसी लॉन ने शादी का मिनमम एज 12 से बढ़ा कर 18 कर दिया है अगर रुखमा बाई ने 1885 में चाइल्ड मैरिज के खिलाफ अपनी आवाज नहीं उठाई होती मिला है कि वो अपनी चॉइस से शादी कर सकती है